असलाव नेस्टों प्यारे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग जी माशचालाए माश्ला आप लोगों ने तो बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन की आपको अपकी बहुत तारीफे कर रहे थी जी और आपको बहुत अच्छा इनाम भी मिलेगा सैट्फेट भी मिलेगा क्या करेंगे तो आज हम करते हैं चैप्टर नुबर सिक्स की स्टोरी जानते हैं और कुछ नए वर्ड जो हम इसमें पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे कुरान कुरान जो के अल्ला की आखरी किताब है अल्ला ताला ने हदूस मुहम्मद अल्ला असलम जो के खातम नबीन है उन पर नासल फरमाई और कुरान जो हमारे लिए हर लमा हिदायत है हमारे अमसान मुबार्ग में ये नासल हुआ और य ये अल्ला का तफ़ा है कुरान करीम पढ़ने स्पHले हमने पहले भी जाना है के वरसू करके हम कुरान शेर को हाथ लगाने और कुरान शरीफ पढ़ते हुए बिल्कुल आप इदर उदर की बाते नहीं करेंगे और अपना जो आप सबक पढ़ रहे हैं उसको याद करेंगे ठीके ना आप लोग तो कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं न बच्चों डेली पढ़ते हैं कारी साब आते हैं उनसे पढ़ते हैं और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो के आप मस्ज़द जाके पढ़ते हैं ठीक है तो कुरान शरीफ हमें रोज पढ़ते रहना चाहिए हमारी ये किताब अल्ला ताला ने लम्हा लम्हा आहस्ता आहस्ता करके हमारे प्यारे नबी सल्लाइब पर वही के जरी उतारी गए वही के जरी उतारी कुरान शरीफ को सुर्तों की शकल में फिर एक तर्टीब में रखा गया पारों की शकल में तीस पारे बनाए गए जो के कुरान शरीफ के नजूल और इस्ताम से लेके तंम सूर्टे जितमे हैं वो उसमें शामिल है आपना पिरगाम जो है वो हमारे तक पहुँचाया है ता कि हम अपने जिन्दगी का जापता हियात उसके मताबक तैह कर सकें कि हमने क्या करना है कुरान शरीफ हर बंदा पढ़ सकता है हर मुसल्मान पढ़ सकता है जबान भी असान है सहल है और अर्बी जबान में नाजल किया गया है और हम जब कुरान शरीफ पढ़ें तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हम जो लफ पढ़ रहे हैं उसके माइनों के साथ पढ़ें उसका मतलब जाने उसका मतलब समझें और उसका वो चीज़ देखें कि ये लवज हमारे अल्ला ताला ने नाजिल किया और उस जमाने के हालात क्या थे और किस तरह उसमें अल्ला ताला ने इस चीज़ को समझाने के कोशिश की ठीक है? कुरान शरीफ जो है वो उसकी सबसे बड़ी सूरत सूरत नमबर दो यानि सूर बक्रा है सूर बक्रा को तमाम चीज़ें कवर करती हैं जो के हमारे सिंदगी में जरूरी है नमास का हुकम जकात देने का हुकम कुरान शरीफ में दर्ज है आपको पता है कुरान शरीफ की सबसे चोटी सूरत कौन सी है? जी सूर इकॉसर कुरान शरीफ की सबसे चोटी सूरत है जो के अल्ला ताला ने नाजर फर्माई और तर्तीब में सबसे आखरी पारे सूर अम्मा पारा में इसको रखा गया है कुराश शर्फ जो के दिल्चस वाकियात और दिल्चस कहानियों पे मुश्ट मिले है ऐसी कहानियां जो के सची हैं हमारे नभीयों की हैं परगंबरों की हैं उनके असहाबा की हैं और हमारे नभी स. उस तमाने में किस हालात को फेस करके आगे बड़े उन तमाम वाकियात में अल्लाद आल्लाद ने नभी ﷺ को तसली और रास्ता दिखाने के लिए उस सूर्थे यक बाद दीगरे नाजिल फर्माई और हमारे पहले नभी ﷺ ने कुराण शेफ को याद किया قرآن شیف کو یاد کیا اور اپنے اس زمانے کے جو صحابہ اکرام تھے ان کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن شیف کو لکھوایا اور محفوظ کروایا اللہ تعالیٰ نے اس بات کی زمانت لی اس بات کی اقتضا کری کہ میں نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہوں بل ہوا قرآن فی لہو محفوظ اللہ تعالیٰ نے قرآن شیف کو आपने ही इख्तियार में रखा है ने लोग करांशीव पड़ते हैं dice से बड़ा सदकाय जारिया कोई भी नहीं है आप कुनाशीफ को पढ़ें तो बहुत से पगंबरों की जिन्दगी के अहवाल भी मिल जाएंगे उनके दोरों की जो मुक्तलिफ लोग थे उनकी बारे में किसे मिलते हैं सबसे पहले देखते हैं कि अगर हम क्राशिफ खोलते हैं तो हम अगर एक देखते हैं कि हमारे जो एक पेखंबर हज़त अबाहिम अलिए इसलाम जो के पुतों को तोड़ चुपे थे अगर आप बारे में नौलिज मिलती है कि वो किस तरीके से अपनी बीवी यानि हज़जरा अपने बेटे हज़जर इसलाम को एक सहरा में छोड़के आ गए थे फिर वो सहरा में वहाँ पर उन्होंने चक्कर लगाया एक सफा से मरवा वो दोड़ी भागी और उस तरह फिर हमें पता चला कि एक जमजम कख हुआ निकला और उससे पानी जारी हुआ और उन्होंने अपने बेटे जो कि शेखवार थे यानि बिल्कुल छोटे से नन्ने से दूद पिते बच्चे थे उनको पानी पिलाया कुराण शरीफ से हमें ये भी पता चलता है कि हज़रत मुसा अलिएसलाम जी हज़रत मुसा अलिएसलाम जैस ने किस तरीके से फिरौन की सल्तिनत को शिकस्त दी और कैसे अपने साथियों को लेकर वो दरिया नील में उतरे औ और फिरौन को गर्द किया अल्ला के हुकम से उनोंने इस ये तमाम काम किया हमें ये भी पता चलता है कि हज़रत याकुब जो के जो कि 15 बेटों के वालिद साप थे उनकी एक बेटे ठीकिन जुसिति पहिन साम भी परगंबर बने उन्होंने कैसे ठीकिन की अलग देखा और उनकी जुदाही में रोए और फिर उनके साथ पिर दोबारा क crave वर्रसनों बार हज़द युस्त विलिए यह वापस मिले और उनोंने उनसे मिलकर अल्लाथ से दौा कि कि वो मुझे मिल जाए इसके लावा हमें उन्स भी पता चलता है कि हज़द युनस स्यलियुक्त कैसे मचली के पेट में गए और मचली ने उनको कैसे जिंदासलामत वापस निकाला उन्होंने ये द्वा पड़ी और मचली ने बकाइदा उनको जिन्दा निकल दिया आज ये द्वा हमें आयत करीमा की शकल में मिलती है और हम पढ़ते है ख़रत अयूब अलिएसलाम के बारे में आप पढ़त कुनाशिफ में मिलता है कि उनको एक खतनाक किसम की बिमारी हुई अल्ला ताला ने इस बिमारी में आठ साल तक रखा और उन्होंने मुझ से उफ तक न की आठ से उफ न की यहां तक के फरिश्टे आते हैं और कहते हैं कि आप अगर दौा कर लें और अगर तो हम लुझ ताला आप की बिमारी को सहीं कर लेंगे वो यह इस बात की जवाब में कहते थे कि अल्लभ ताला ने इतने अर्से तक मुझे खुश भी तो रखा था अब मैं कैसे अपनी इस बिमारी का अल्लभ ताला से इज़ार करूँ अल्लभ तो सब चीज़े देख रहा है अल्लभ ताला को जब मुम्किन होगा इससे मुझे सहतियाब कर देंगे इसके लावा हम एक और नभी हज़त इसा अलेशलाम के बारे में भी कुराशिव से नौलेज हासल करते हैं इसा अलेशलाम जो के मुर्दों तक को भी जिन्दा कर देते थे बिमारों को शिफायाब करते थे कोड जिनको होता है यह एक बिमारी है उनको भी शिफायाब करते थे तो यह तमाम परगंबर और इसके लावा मुक्तलिफ परगंबर सब की हमारे किसे कहानिया नौलेज मालूमात यह सब हमें कुराशिव से मिल सकती है कुराशिव को पढ़ना चाहिए तिलावत सुबह शाम करने चाहिए और ठहर ठहर के पढ़ना चाहिए कुराशिव को पढ़ने में कोई जल्दी का काम नहीं है कुराशिव को आइस्ता आइस्ता पढ़ना चाहिए اور आपको पता है कि कुराश शेफ की एक सूरत ऐसी है जो कि हम हर नमाज में हर अकात में पढ़ते हैं कौंसी सूरत है? सुर फातिया सुर फातिया जो कBoy हमें शफा की सुरत में मिली है अगर हम सुर फातिया यानि-अल्हम्दुल्ला-रभलालमीन सूरत को हम पारी भी भी पढ़के फूकें तो हमें किसी भी बिमारी से शफा मिल सकती है अल्ला की हुकम से है ठीक है ना तो बच्चों आज हमने अपने चैप्टर नमबर 6 में जो के है एक किताब यानि अल्कुरान करीम उसके बारे में कुछ पढ़ा अंगली क्लास में इंशालला और मजीद पढ़ेंगे आप इस वीडियो लेसन को अगेन देखीएगा और इसमें मौझूद वालुमात को हासिल करके अपने टीचर को इसका फीड़बैक देंगे मिलेंगे अंगली क्लास में अल्ला हाफिज अल्ला हाफिएगा